चलिए आज कुछ शेयर करूंगी आप लोगों के साथ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। फ़िलहाल शाम का समय हो रहा है और नाश्ता बनाना है मुझे बच्चों के लिए, क्योंकि अब दिन ना गर्मियों वाले थोड़े थोड़े आ रहे हैं, तो शाम को कुछ हल्की फुल्की भूख भी लग जा रही है। तो आज मैंने सोचा कुछ हेल्दी और टेस्टी सा बनाया जाए। तो आज ना वो रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ जो मैंने ना बारह साल की उम्र में पहली बार अपने पापा के लिए बनाई थी और उसके बाद से ये रेसिपी मैंने कई बार ट्राई की और काफ़ी अच्छी और टेस्टी रेसिपी बनती है और शेयर करना आप लोग के साथ रह ही जा रहा था। तो फ़िलहाल आज मैंने फुर्सत से ये रेसिपी आप लोग के लिए ख़ास कर लेकर आई हूँ और जैसे मैंने बनाई थी पहली बार ना, बस उसी तरह से आज आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और काफ़ी हेल्दी टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही तारीफ़ पाई है मैंने इस रेसिपी के साथ। तो आज ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। Hello everyone, welcome back to the channel. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, बहुत ही खुश होंगे। फ़िलहाल मैंने यहाँ ले लिया है, विंटर जा रहा है ना, तो एक gajar gajar ले लिया है, तीन आलू ले लिए हैं। हाँ, मटर मुझे ताज़े वाले नहीं मिले थे तो फ्रोज़न मटर ले आई थी, करीब दो सौ ग्राम, तो आधा इस्तेमाल किया है। थोड़ा हरा धनिया, प्याज, मतलब जो भी बेसिक चीज़ें थी मेरे रेसिपी के लिए सभी कुछ लेकर आई हूँ। यहाँ gajar छील लिया है और उसे टुकड़ों में काट ले। कुकर में ना gajar ऐसे साबुत डालने में दिक्कत हो जाती, तो बस आलू रख दिया था, उसी के ऊपर gajar रख दिया है और कटोरी में मटर डालकर एक गिलास थोड़ा सा कम पानी डालकर बस अब मैं चार से पाँच सीटें लगाऊंगी, जिससे मेरे आलू भी गल जाए, मटर भी गल जाए और gajar भी सॉफ्ट हो जाए। मतलब एक ही बार में तीनों चीज़ों का काम मेरा हो जाए। हाँ, तब तक आलू और gajar उबल रहे हैं और बाकी प्रिपरेशन कर लेती हूँ मैं यहाँ पर। फ़िलहाल यहाँ पर दो प्याज लिए हैं, इसे छोटे ही साइज़ के हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं। और हाँ, कुछ लहसुन की कलियाँ, तो मेरे साथ तो देखो अक्सर ही ऐसा होता है, कुछ चीज़ें ना हाथ से कुछ ज़्यादा ही फिसलती हैं, गिरती पड़ती रहती है। मेरा काम तो इस तरह होता ही रहता है। आपके साथ भी होता है क्या कभी ऐसा, मतलब काम करो और हाथ से भी चीज़ें गिरती ही रहती हैं बार बार। तो फ़िलहाल लहसुन मेरे हाथ से फिसल चुका था, उसे उठाकर मैं ले आई और फिर छील लिया है। प्याज छील कर मैंने साइड में रख लिया है और अब मैं चलती हूँ चॉपिंग की तरफ। साथ में किचन की सेल्फ को भी कर लिया है क्लीन, क्योंकि मुझे यहीं पर काम करना। हाँ, दोपहर का मतलब काम हुआ था, चाय वगैरह पी ली है हमने, चाय के बर्तन अभी पड़े ही थे। आज चाय जल्दी पी ली थी, गुप्ता जी को लेट हो रहा था आने में और मैं अकेली बैठी थी, कुछ काम किया वीडियो का, थकान सी हो रही थी तो बस चाय बनाकर पी ली थी। उसके बाद बच्चों ने फरमाइश की कि मम्मी कुछ चटपटा सा खाने का मन कर रहा है, नाश्ता बना दो, भूख लग रही है। तो उसके बाद मैं किचन में आ गई हूँ अपना वीडियो का काम ख़त्म करने के बाद। तो यहाँ पर मैंने प्याज ले लिया और प्याज को ना इसी तरह से रफली ही बारीक बारीक काट लेना है हमें। इसी तरह से आपके पास चॉपर हो, चॉपर का इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो इस तरह से रफली ही काट लो, ना तो ज़्यादा मोटा काटना है ना ज़्यादा बारीक, बस इस रेसिपी के लिए इसी तरह से काटना है।
और यहाँ पर प्याज की चॉपिंग कर ली है मैंने। हाँ, मेरे किचन की लाइट ना थोड़ा ऊपर ही चूल्हे के ऊपर ही लगी गैस के, तो थोड़ी उसकी चमक आ रही है। तो I hope ये वीडियो ना मैं पूरी तरह से आप लोग को स्टेप बाय स्टेप क्लियरली सब कुछ बताते हुए शेयर कर रही हूँ। जैसे कि मेरी रेसिपी ओरिजिनल में मैंने बनाई है उसी तरह से आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो प्लीज़ ये रेसिपी काफ़ी यूनिक है, काफ़ी टेस्टी और हेल्दी है, तो वीडियो बिल्कुल स्किप मत करना क्योंकि ये रेसिपी आपको और आपकी फैमिली को काफ़ी पसंद आएगी। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना एब्सोल्युटली फ्री है और कमेंट्स ज़रूर देना, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। फिलहाल लहसुन को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया, तीन से चार हरी मिर्ची ली और हरा धनिया भी यहाँ पर बारीक बारीक काट लिया है। लहसुन आजकल नए वाले आ रहे हैं ना, मोटे मोटे दाने होते हैं तो उन्हें छीलने में ना काटने में मज़ा ही आ जाता है। आराम से छिल जाते हैं और आराम से उनके ना पतले पतले मतलब एकदम बारीक बारीक कट भी जाते हैं। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह के लहसुन, मैं मोटे दाने वाले ही लहसुन अक्सर ख़रीदती हूँ, काम भी आसान हो जाता है कुछ तो। फ़िलहाल यहाँ पर मैंने चॉपिंग का सारा काम निपटा लिया है, प्याज काट लिया, लहसुन मिर्च काट लिया, हरा धनिया काट लिया। अब चलते हैं चटनी बनाएंगे। अब कुछ बना, हाँ आपको लग रहा होगा gajar की कोई रेसिपी है, तो gajar की खीर नहीं है, हलवा नहीं है और ना ही रस मलाई, ना ही कोई मिठाई। हम बना रहे हैं gajar से एक चटपटी चटपटा snack कह लीजिए। तो ये मीठा नहीं बनेगा हाँ, लेकिन हाँ चटपटा ज़रूर बनेगा और आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आने वाला है। तो फिलहाल यहाँ धनिया ले लिया मिक्सर जार में, पुदीना नहीं था तो पुदीना की जगह ज़रूरत नहीं पड़ी है मुझे। फ़िलहाल यहाँ पे अभी तीन से चार हरी मिर्चें डाल दी हैं, छोटा सा अदरक का टुकड़ा और दो लहसुन की कलियाँ डाल दी हैं। स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा काला नमक, इससे ना चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। तो अक्सर ना घर में जो चीज़ें अवेलेबल होती हैं उन्हीं से हम बहुत ही अच्छी और टेस्टी रेसिपीज़ बना सकते हैं। तो पहले के टाइम में तो ये होता था ना, आ, हर एक घर में जो ही चीज़ें अवेलेबल होती थी उसी तरह से रेसिपीज़ को बनाया जाता था। और हमें ना जो भी हाउस वाइफ होती है, हमें खुद को भी और अपने बच्चों को भी यही समझाना चाहिए कि कभी भी घर में जो भी चीज़ें अवेलेबल हो उनसे ही बेस्ट से बेस्ट बनाने की कोशिश करनी चाहिए। और मिडल हाउस मतलब मिडिल क्लास फैमिलीज़ में ना अपनी ज़रूरतों के अकॉर्डिंग ही आ, मतलब चलाना पड़ता है ना, पूरे महीने अपने परिवार के बजट को संभालना पड़ता है। तो सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और अपने स्वाद और सेहत का भी ख्याल रखते हुए हम अपनी रेसिपीज़ को भी बनाते हैं। तो बस अपने बच्चों को भी वही मैं समझाती हूँ कि घर में जो भी चीज़ें अवेलेबल हों उससे ही बेस्ट से बेस्ट करना चाहिए। तो फ़िलहाल मेरी चटनी तो खूब एकदम चटपटी और ज़बरदस्त तैयार, उसकी खुशबू ना मतलब मस्त है और एकदम तीखी और चटपटी वाली चटनी मेरी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपका पास पुदीना हो तो पुदीना डाल लेना और नहीं होना तो मतलब चटनी आपकी फिर भी ज़बरदस्ती बनेगी। यार यहाँ पर देखो आलू भी उबल चुके थे और gajar फ़िलहाल मैं अब यहाँ पर इनको भी अलग कर लूँगी। काफ़ी गर्म है और सर्दियों में ना गरम-गरम चीज़ें भी उठा लेते थे हम, हाथ में इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अब जैसे जैसे ठंड कम हो रही है ना, चीज़ों को फ़िलहाल मैंने सोचा गरम-गरम ही लूँ लूँ निकाल लूँ, लेकिन फिर ना हाथ जलने सा लगा था, तो फिर हाँ मुझे कड़छी का इस्तेमाल करना पड़ा। और यहाँ पर फिर मैंने gajar निकाले, बहुत सॉफ्ट हो गए हैं, आलू भी निकाल लिया है, मटर को भी साइड में कर लिया है और रखती हूँ कुकर को अब साइड में। अब छील लेते हैं यहाँ पर आलू। सभी चीज़ें अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी हैं और जैसा मुझे चाहिए था वैसा, यानी अच्छी तरह से पका लेना हमें चीज़ों को। हाँ, ओवर कुक नहीं करना क्योंकि आलू जब ओवर कुक हो जाता है ना, थोड़ा गीला गीला सा हो जाता है और रेसिपी फिर अच्छी नहीं बनती है। बस इसी चीज़ का हमें ध्यान रखना है। मटर में ना थोड़ा सा पानी आ गया था, उसे मैंने निकाल दिया है और मटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। मटर को मैंने चेक कर लिया है, ये मटर फ़िलहाल अच्छा है और अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। और यहाँ पर बस गैस का फ्लेम ऑन किया, कढ़ाई रख दी और ले लिया है अपने औजार यानी कड़छी अपनी ले ली है। बस एक चम्मच सरसों का तेल डाला है, बस बहुत ही कम तेल में ना हम अपनी स्टफिंग को बनाएंगे अब। तो एक चम्मच सरसों का तेल और यहाँ ले रही हूँ मैं पचफोड़न। तो पचफोड़न वही नॉर्मल मैं अक्सर कई रेसिपी में आप लोगों के साथ बता चुकी हूँ। जीरा, राई, मेथी, सौंफ और कलौंजी यानी मंगरेल जिसे कहते हैं, सभी चीज़ें इसमें मिक्स होती हैं और ये दुकान में आराम से मिल जाता है और इसका टेस्ट ना मुझे बहुत अच्छा लगता है रेसिपीज़ में। तो बस जैसे ही वो हल्का हल्का लाल हुआ ना, यहाँ पर लहसुन बारीक बारीक कटे हुए, हरी मिर्चों को डाल दिया मैंने और हल्का हल्का लाल कर लिया। साथ ही मैंने प्याज डाल दिया और प्याज को भी ना हम लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए बस हल्का हल्का गुलाबी करेंगे। यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिया है, इससे ना प्याज जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो बस प्याज को ना हमें हल्का सॉफ्ट कर लेना है और ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का हल्का गुलाबी ही करना है। जैसे प्याज हल्के गुलाबी हुए ना, मैंने पर हल्दी ऐड कर दी, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर डाल दिया, साथ ही मटर डाल दिया और अच्छी तरह से मिला लिया है। बहुत कम बेसिक मसाले यहाँ डाल रही हूँ मैं, तो आ, मतलब मैंने आधा चम्मच से कम गरम मसाला डाला था और यहाँ पर हल्दी पाउडर डाली है और चाट मसाला डालकर अच्छी तरह मिसा मिला दिया था। एक चम्मच पानी डाल दिया था जिससे मसाले जले नहीं और साथ ही उबले हुए आलू यहाँ पर तोड़कर हाथ से ही डाल दिए, साथ में हरा धनिया और अच्छी तरह से ना इस मिश्रण को हम मिला लेंगे। अच्छी तरह से मिला लिया है। देखो कढ़ाई में ना अच्छी तरह से जब तक ये कढ़ाई छोड़ ना देना, यानी इसका मॉइस्चर मतलब सोख ना हो जाए, तब तक हमें इसे तीन से चार मिनट लगेंगे फ्राई करने में। अच्छी तरह से फ्राई करना है। यहाँ मैंने चाट मसाला डाला है, अगर चाट मसाला ना हो आपके पास, हल्का सा अमचूर पाउडर और नींबू का रस भी डाल सकते हो आप।
और बस हमारी स्टफिंग हो गई तैयार। और ये स्टफिंग ना बहुत ही कम मसाले में इतनी टेस्टी बनती है ना मतलब ज़बरदस्त स्वाद होता है। मैंने लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है, हरी मिर्च डाली मेरे लिए काफ़ी है। और अगर आप लाल मिर्च खाते हो तो उसे इस्तेमाल कर सकते हो, आप तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हो। बस यहाँ gajar को अच्छी तरह मैश कर लिया है मैंने, gajar सॉफ्ट थे। और अगर gajar आपके मैश नहीं हो रहे हो तो आप मिक्सर जार में एक बार उसे पल्स मोड पर घुमा देना। साथ ही यहाँ डाल दिया मैंने सफ़ेद तिल, अजवाइन, मंगरेल, चिली फ्लेक्स, खूब सारा हरा धनिया और एक गेहूँ का आटा लिया है जो चक्की में पिसवाया है, जिसमें चोकर होता है ना वही। और अगर आप चाहो तो आप ना मतलब पैकेट वाला आटा भी इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे अधिकतर लोग घर में तो पैकेट वाला आटा ही इस्तेमाल होता है। तो गेहूँ के आटे में ही मैं इस रेसिपी को बना रही हूँ। आप चाहो तो मैदे में भी बना सकते हो, लेकिन गेहूँ का आटा ज़्यादा हेल्दी होता है। बस नमक डालने के बाद ना इसे अच्छी तरह से मैंने मसल मसल कर गूंद लिया। पानी की आवश्यकता मुझे नहीं पड़ी है। और अगर आपको गीला लगे ना ये तो हल्का सा सूखा आटा और डाल सकते हो। मैं मुझे फ़िलहाल दो चम्मच सूखा आटा और डालना पड़ा। उसके बाद एक चम्मच तेल डालकर अच्छी तरह से मसल लिया है मैंने आटे को और साइड में रख दिया था दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। बस अब चलते हैं अपनी रेसिपी बनाने। कढ़ाई रख दी है धीमी आंच पर तेल गर्म होने के लिए और ये देखो आटा सेट हो चुका था। इसमें जो हमने डाली है ना अजवाइन, मंगरेल, सफ़ेद तिल, इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा लगता है। तो काफ़ी टेस्टी। हाँ, इसे आप मनचाहा शेप दे सकते हो, लेकिन मैं वही शेप आपके साथ शेयर करी जो मैंने पहली बार बनाई थी और काफ़ी अच्छी लगी थी। और पता है ये शेप ना मुझे चमचम से इंस्पायर होकर मैंने बनाई थी, आ, क्योंकि कलर भी इसका इतना अच्छा आता है ना, मतलब वही चमचम वाला डार्क <laughs> मतलब रेड जैसा कलर, तो इसीलिए मैं इस तरह से बना रही हूँ। आप चाहो अपने मनचाहे शेप में इसे बना सकते हो। तो इस तरह मैंने थोड़ी मोटी रोटी से थोड़ी मोटी बेल ली है रोटी बड़ी सी, बीच में ना इस तरह से लंबे शेप में मैंने रख दिया आलू का मिश्रण और इस तरह से ना लपेट दिया इसे अच्छी तरह से। जो एक्स्ट्रा आटा था ना उसे चक्कू से काट कर निकाल दिया है और इस तरह से रोल बना दिया। रोल बनाकर ना अच्छी तरह से उसे लपेट देना ताकि कहीं से भी वो खुले ना, और साइड से भी ना दोनों तरफ से उसे अच्छी तरह से मोड़ देना। और इसे इसने बड़े बड़े पीसेस में मैंने काट दिया है। अब काटने के बाद तो आलू हमारा निकलेगा बाहर, बस वहीं पे हमें हाथ से ना आलू को अंदर दबा देना है और इस तरह से। और ये देखो जो आटा है ना, आटा आराम से चिपक जाता है, बिल्कुल नहीं खुलेगा आपका ये। पानी भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई स्लरी आपको लगाने की ज़रूरत है। ये आराम से चिपक जाता है, बस हाथ से इस तरह से दबा दो, अच्छा सा शेप दे दो इस तरह से। और ये देखो ये आराम से तैयार हो जाते हैं। तो एक रोटी में ना मैंने तीन पीस तैयार किए हैं। ये देखो इस तरह से मैंने बना लिया। और पीसेस तेल को ना मैं मीडियम हॉट फ्लेम पर ही गर्म किया है और इस तरह से पाँच से छः पीसेस मैंने डाल दिए हैं। अब इसे ना लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें चलाते हुए पकाना है, क्योंकि ये आटा है ना अंदर तक सिक जाए और काफ़ी क्रिस्पी नाश्ता बनता है, काफ़ी टेस्टी, और बिल्कुल भी इसमें gajar की मिठास भी नहीं आएगी। बच्चे काफ़ी इंजॉय भी करते हैं।
हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बहुत ही यूनिक रेसिपी है। आप लोगों के साथ मैंने आज शेयर की है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। काफ़ी क्रिस्पी बनाई है देखो। फ़िलहाल मेरे यहाँ शोर हो रहा होता है यहाँ पर अड़ोस पड़ोस में, तो मैं यहाँ पर इसलिए वॉइस ओवर करके वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, वरना मैं ओरिजिनल साउंड इसकी आपको ज़रूर सुनाती। काफ़ी मतलब मैंने सभी इसी तरह से अपने ये gajar की रेसिपी सभी बना लिए थे। इसे अब gajar के snacks कह लीजिए, पकौड़े कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी बनकर तैयार हुए। काफ़ी मुझे तो बहुत पसंद आया। यहाँ मैंने प्लेटिंग की, तो आज सोचा ना चलो इस वाली प्लेट में <laughs> मैं सर्व करके आप लोग को दिखाती हूँ। तो फ़िलहाल यहाँ पर टमाटो सॉस रख दिया है और अपनी चटनी स्पाइसी वाली, और इस तरह से सभी ये gajar की रेसिपी में मतलब gajar के cutlet कह लीजिए, जो भी इसे मैंने सर्व कर दिया है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, खाने में भी ज़बरदस्त। तो मेरे बच्चों ने और मेरी फैमिली ने तो काफ़ी इंजॉय किया। I hope आपको भी रेसिपी पसंद।